Hello friends, welcome to my YouTube channel. देखिए question number 3 देखेंगे exercise 7.2 का। फ्रेंड्स ये क्वेश्चन काफ़ी बड़ा है लेकिन इसका solution जो है बहुत छोटा होने वाला है। देखिए बोर्ड लगभग आधा भर गया है, इसमें <clears throat> आधे से ज़्यादा ही भर गया है। To conduct sports day activity, question क्या है देखो, एक स्पोर्ट्स एक्टिव जो है एक्टिविटी करवाई जानी है in your rectangular shaped school ground A B C D. एक रेक्टेंगुलर शेप, रेक्टेंगुलर के शेप का क्या है ग्राउंड है भाई, ए बी सी डी उसका नाम दिया गया है, ए बी सी डी। आगे दिया है lines have been drawn with chalk powder at a distance of 1 metre each. कहता है कि लाइंस बनाई गई हैं उसमें और चॉक पाउडर से लाइन बनाई गई है और कितनी दूरी पे बनाई गई है, हर एक लाइन 1 मीटर की दूरी पे बनाई गई है। जैसे ये जो लाइनें बन रही हैं ये 1 मीटर इसमें गैप है, इसमें भी 1 मीटर गैप है, ये 1 1 मीटर के गैप पे सभी लाइनें ये बनाई हुई हैं। ठीक है, आगे क्या कहता है, 100 flower pots have been placed at a distance of 1 metre from each other along AD as shown in figure. देखो 100 जो है फ्लावर पॉट्स रखे गए हैं, ये आप ये ना माने कि बस इतने ही रखे हैं, कि ये 100 रखे गए हैं भाई। कितने रखे गए हैं, 100। एडी के अलोंग, एडी साइड ये है ना, एडी के अलोंग 100 पॉट्स रखे गए हैं और कितने गैप पे रखे गए हैं, 1 मीटर। इनका गैप कितना कितना है, 1 1 मीटर का है। ठीक है, अब कहता है Niharika runs 1/4 the distance AD on the second line. अब निहारिका जो है वो दौड़ती है भाई, कितना दौड़ती है, 1/4 दौड़ती है। किसका, the distance AD का, डिस्टेंस एडी का 1/4 दौड़ती है। तो एडी है कितनी अपने पास, जब 100 पॉट्स, इसने क्या दिया है देखो, इनडायरेक्ट रूप से अपने को दिया है कि 100 फ्लावर पॉट्स रखे गए हैं एडी का अलोंग और हर एक जो है पॉट की बीच की दूरी कितनी है, 1 मीटर। तो 100 मीटर हो गई ना एडी, एडी साइड कितनी हो गई अपनी 100 मीटर। तो निहारिका कितनी दौड़ती है, 1/4 दौड़ती है। तो 1/4 100 का कितना हो जाएगा, 100 इंटू वन बाई फोर, भाई 1/4 निकालना है, 100 का 1/4 कितना आ जाएगा, 25। आगे कहता है ऑन the second line, और दूसरी लाइन में दौड़ती है भाई, वो दूसरी लाइन में ये दौड़ रही है। ठीक है, आगे कहता है and post a green flag, और क्या करती है ये 1/4 दौड़ती है इसमें सेकंड लाइन में, और क्या कर देती है अपना जो फ्लैग है कैसे रंग का है इसका, ग्रीन रंग का, उसको पोस्ट कर देती है। ठीक है, आगे कहता है कि Preet runs 1/5 the distance AD. अब एक दूसरी लड़की है प्रीत नाम है उसका, वो 1/5 डिस्टेंस कवर करती है एडी की। अब एडी का भाई एडी 100 है, 100 पोर्ट्स हैं, 1 मीटर ईच है, तो उसका 1/5 कितना हो जाएगा, 20, यानी कि वो 20 मीटर चलेगी on the eighth line. Eighth line ये है, इस लाइन में चल रही है वो, इस लाइन में चल रही है वो कौन, प्रीत। तो और पोस्ट कर रही है कैसा भाई, eighth line and post a red flag. ये कैसा फ्लैग पोस्ट कर रही है, रेड फ्लैग। कहता है what is the distance between both the flags. अब जो दोनों फ्लैग हैं इनके, वो कहता है कि उन दोनों के बीच की डिस्टेंस क्या है। तो डिस्टेंस फॉर्मूले से हम फाइंड आउट करेंगे। तो सबसे पहले हम करते हैं क्वेश्चन में लिखते हैं, देखो ये जो आई है निहारिका, निहारिका ने कितनी डिस्टेंस कवर की, हम लिखते हैं, solution देखते हैं इसका। निहारिका, निहारिका डिस्टेंस, आप हम लिखते हैं distance, distance covered, covered by Niharika, by Niharika, ठीक है। और किसके अलोंग, ये डिस्टेंस एडी है ना, हम लिखते हैं इज इक्वल डिस्टेंस कवर कितनी कर रही है निहारिका, भाई वन फोर्थ कर रही है डिस्टेंस एडी का, तो एडी का वन फोर्थ कर, कर रही है, तो वन फोर्थ ऑफ एडी कितना है, हंड्रेड, तो ये कितना आ जाएगा भाई ट्वेंटी फाइव, ठीक है। कितना आ गया ये ट्वेंटी फाइव, इसने डिस्टेंस कवर की और सेकंड रो में की। तो इसके कोऑर्डिनेट की अगर बात करें हम, इसके कोऑर्डिनेट की अगर बात करें तो कितना आ जाएगा भाई, इसके कोऑर्डिनेट जो है वो सेकंड रो में, सेकंड लाइन में कर रहे हैं ना, तो टू ट्वेंटी फाइव आ जाएंगे, टू ट्वेंटी फाइव कोऑर्डिनेट की बात कर रहे हैं हम, ठीक है। आगे बात करते हैं प्रीत की बात करें तो प्रीत जो है distance covered by Preet, distance covered by Preet, by Preet, देखें प्रीत कितनी करती है, वन फिफ्थ करती है हंड्रेड की, है ना, तो ये कितना हो गया भाई ट्वेंटी, ये पच्चीस मीटर कर रही है और ये बीस मीटर कर रही है, ठीक है। अब इनके आ, कहता है कि ये कवर कर ली इन, इन्होंने। अब आगे कहता है what is the distance between both the flags. अब हमने इन दोनों के बीच का जो डिस्टेंस है वो हमने बताना है, ठीक है। अगर कोऑर्डिनेट की बात करें, इनके कोऑर्डिनेट की, यहाँ इनके कोऑर्डिनेट की बात करें तो कोऑर्डिनेट क्या आ जाएंगे भाई इनके, इसका कोऑर्डिनेट तो है इस सेकंड रो में जा रही है ना, ये ये किस में जा रही है, सेकंड रो में, और सेकंड रो में जाके और 25 मीटर चल के और ये फ्लैग पोस्ट कर रही है ना। तो आप मान लो कि ये आ, अब यहाँ पे देखो हमने जो ये पोस्ट्स लिए हुए हैं, अब यहाँ पे हम यही लिख लेते हैं, ये सेकंड रो में जा रही है और 25 मीटर पे जाके उसने क्या कर दिया, पोस्ट कर दिया। तो 225 तो इसके पॉइंट हो गए और कोऑर्डिनेट, और इसकी बात करें तो इसके कोऑर्डिनेट क्या हो गए भाई, कौन सी लाइन में जा रही है ये प्रीत, क्या नाम था प्रीत, ये जा रही है एट्थ लाइन में, एट्थ लाइन में जा रही है, तो इसके कोऑर्डिनेट क्या हो गए एट और एट और ट्वेंटी, ठीक है भाई। अब इन दोनों के बीच की अपने को क्या निकालनी है, डिस्टेंस निकालनी है। तो हम डिस्टेंस फॉर्मूले से क्या निकालेंगे, डिस्टेंस हम लेट कर लेते हैं, लेट ए पॉइंट दे देते हैं इसको 225 को, और बी पॉइंट नाम दे देते हैं हम किसको, 820 को, ठीक है। अब हम डिस्टेंस निकालते हैं, distance between, distance between distance A B, bracket में लिख दें ए बी, ठीक है ना, कौन सी निकाल रहे हैं, A B, between both flags, between both flags. Flags कौन से फ्लैग, जो इन्होंने पोस्ट करे थे, निहारिका ने ग्रीन रंग का और रेड रंग का, है ना, यहाँ पे। तो इनकी डिस्टेंस की बात करें इज इक्वल टू, तो डिस्टेंस फॉर्मूला लगा देंगे भाई, यहाँ पे डिस्टेंस फॉर्मूला लगा देते हैं हम, क्या, एट माइनस में टू का whole square plus twenty minus twenty five का होल स्क्वायर, ठीक है। देखें हमने क्या कर लिया है, ये एक्स वन वाई वन का काम करवा लिया है इससे, और इससे एक्स टू वाई टू का काम करवा लिया है। तो डिस्टेंस फॉर्मूला क्या कहता है अपना, x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर। तो एक्स टू एट माइनस में टू का होल स्क्वायर और ये ट्वेंटी माइनस ट्वेंटी फाइव का होल स्क्वायर। यहाँ पे अगर इसको करें हम तो यहाँ कितना आ जाएगा भाई, सिक्स हो जाएगा, सिक्स का स्क्वायर थर्टी सिक्स प्लस, और ये माइनस का फाइव आएगा लेकिन उसका स्क्वायर रहेगा, उसका स्क्वायर होगा तो प्लस का ही आना है, कितना आ जाएगा ट्वेंटी फाइव, कितना आ जाएगा ट्वेंटी फाइव। तो यहाँ पे कितना आ गया ये अंडर रूट ऑफ ये वन आ गया और यहाँ पे सिक्स आ गया भाई, रूट सिक्सटी वन, ठीक है। ये इन दोनों के बीच की डिस्टेंस आ गई रूट सिक्सटी वन, ठीक है। अब हम बात करें तो देखो ये जो डिस्टेंस है वो किस में आ गई भाई, ये सभी किस में चल रहे हैं, मीटर में है ना, ये सभी किस में है, ये सब मीटर में, तो हम मीटर लिख सकते हैं, यूनिट क्या दे देंगे इसको, मीटर। अब हमें ये तो डिस्टेंस हो गई अपनी बिटवीन बोथ फ्लैग्स। अब कहता है if Rashmi has to post, अब एक और लड़की आ गई भाई इनमें, क्या उसका क्या नाम है, रश्मि। कहता है रश्मि जो है वो पोस्ट करती है ब्लू फ्लैग, ब्लू फ्लैग जो है वो पोस्ट कर रही है। अब मान लेते हैं ये थोड़ी देर के लिए वैसे है नहीं, लेकिन ये इस लाइन में थी और ये एट लाइन में थी और इसने कम डिस्टेंस कवर किया है तो थोड़ा नीचे रख लेते हैं इसको, है ना। ये वैसे ही हम मान के दिखा रहे हैं, बाकी आप इधर अपने एक्सप्लेनेशन दे देंगे। यहाँ पे देखें तो अपने को जो है इन दोनों का जो फ्लैग वो हुआ था जो इन्होंने पोस्ट करे थे, उनके बिल्कुल बीच में ये क्या कर रही है, ब्लू रंग का फ्लैग पोस्ट कर रही है, exactly half way between the line segment. कौन सा लाइन सेगमेंट, जो ज्वाइन कर रहा है, ज्वाइनिंग द टू फ्लैग्स, जो इन दो फ्लैग्स को ज्वाइन कर रहा है ना, उसका जो मिड पॉइंट है वहां पे। अब उसका मिड पॉइंट अगर यहां बात करें हम मिड ऑफ ए बी की, mid point of A B, Mid point of A B की बात करें तो मिड पॉइंट कैसे निकलता है भाई, X one plus X two को जोड़ देते हैं और बाई टू कर देते हैं, और वाई वन और वाई टू को जोड़ देंगे और टू से डिवाइड कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ वैल्यू अगर लें तो two plus eight by two is, और ये कितना आ जाएगा इसकी, इसका आ जाएगा twenty five, twenty by two, तो यहाँ से कितना आ गया टेन आ गया, टेन को टू से करेंगे तो फाइव आ जाएगा। और ये देखो ये फोर्टी फाइव, फोर्टी फाइव को टू से डिवाइड करेंगे तो कितना आ जाएगा ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव आ जाएगा। इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि इसने ये कहा है कि जो ये रश्मि दौड़ रही है has to post a blue flag exactly half way between the line, वो कहाँ पोस्ट करेगी, पांचवी लाइन में जाएगी वो। अब यहाँ पे देखें ये सेकंड थी, थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ, अगर ये लाइन में इसमें जाएगी तो आप ये देखो ये इनके बीच में आई कि नहीं आई, देखो इधर भी दो लाइनें बीच में हैं और इधर भी दो लाइनें बीच में हैं, है ना, दो लाइनें बीच में, इधर भी दो ही लाइन बीच में है और इसमें भी दो ही लाइन बीच में है, तो ये इनके बीच में ही तो जा रही है, ठीक है। तो पांचवी लाइन में जाएगी ये कौन, रश्मि, और कहाँ पोस्ट कर देगी, फिर आगे इसने पूछा भी है where should she post her flag, उसको अपना फ्लैग जो है कहाँ पोस्ट करना चाहिए। तो हम यहाँ पे लिखेंगे रश्मि, ये जो है Rashmi, Rashmi should, should post, post her flag, her flag, flag at a distance of, distance of कितनी डिस्टेंस पे भाई, at a distance of twenty two point five metre की डिस्टेंस पे वो क्या करेगी, अपना जो फ्लैग है वो पोस्ट करेगी। और किस रो में है, और फिफ्थ रो में। अ, Rashmi should post her flag at a distance of twenty five, uh, metre in, in fifth row, in fifth row, ठीक है। ये फिफ्थ रो, अ, जो अपनी ये है रो है, जैसे ये, अ, सेकंड लाइन में जा रहे थे ना, सेकंड लाइन में, और ये कौन सी लाइन में थे, एट्थ लाइन में, तो आप यहाँ लिख दें फिफ्थ लाइन में, इन फिफ्थ लाइन, रो के बजाय आप लाइन लिख दें। देखें, अ, ये लाइनें जो बनी हुई हैं, आप लाइन हैं, ठीक है। तो ये रश्मि जो है उसको कहाँ पोस्ट करना चाहिए भाई, ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव मीटर पे इसको जाके यहाँ से ट्वेंटी पांचवी लाइन में जाएगी और ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव मीटर जाके और वो अपना फ्लैग पोस्ट कर देगी। ये था आपका क्वेश्चन, अ, इजी है, छोटा ही है इसका जो solution है वो तो, लेकिन इसका जो क्वेश्चन है वो काफ़ी बड़ा है, काफ़ी मेहनत करनी पड़ी मुझे भी लिखने में, ठीक है फ्रेंड्स। ये था आपका क्वेश्चन नंबर थर्ड।